Bareilly में एक स्कूल की प्रिंसिपल और शिक्षा मित्र को इसलिए सस्पेंड कर दिया गया क्योंकि स्कूल में allama iqbal की लिखी हुई पंक्तियाँ गाई गई। ऐसी शक्ति हमें देना दाता गाकर धार्मिक प्रार्थना करने के बजाय लब पे आती है Dua बन के तमन्ना मेरी वाली Dua सुनाई गई। उन्हीं की लिखी हिंदी है हम वतन, हिंदोस्तां हमारा बोल वाली लाइनें खुद गाता होगा विश्व हिंदू परिषद का वो शख्स जिसकी भावनाएँ Dua सुनकर आहत हो गई। आहत हिंदू ने शिकायत की कि गाने में अल्लाह का नाम आ रहा है, यानी बच्चों को इस्लाम के प्रति आकर्षित किया जा रहा है। आपको लग रहा होगा योगी के उत्तर प्रदेश में ये क्या हो रहा है, तो उससे पहले जानिए Gujrat मॉडल को ऐसे प्रयोग में माहिर मोदी शाह के प्रदेश में क्या हो रहा है। Gujrat के vadodara में एक व्यक्ति को इसलिए पीट दिया गया क्योंकि Santa क्लॉज बनकर वो बच्चों को गिफ्ट बांट रहा था। क्रिसमस का त्यौहार है सोचकर अपने खर्चे पर लोगों में खुशियां बांट रहा था, बच्चों को चॉकलेट बांट रहा था। कट्टर हिंदू कहलाने वाले कुछ लोगों ने उसे पकड़ लिया और बुरी तरह से पीट दिया। उन्होंने कहा इस तरह से ईसाइयत का प्रचार कर रहा है, भोले भाले लोगों को क्रिश्चियनिटी की ओर आकर्षित कर रहा है। ये हिंदुओं का इलाका है तो यहाँ पर क्यों किसी और मान्यता का त्यौहार मनाया जा रहा है। मतलब लब पे Dua गाने से इस्लाम का प्रचार हो जा रहा है और हिंदू धर्म खतरे में पड़ जा रहा है। क्रिसमस के त्यौहार पर Santa क्लॉज बनकर उपहार बांट देने से ईसाइयत का प्रचार हो जा रहा है और हिंदू धर्म खतरे में पड़ जा रहा है। तब तो इस बात में कोई झूठ नहीं है कि हिंदू सच में खतरे में है। योगी, मोदी और शाह के राज में हिंदू खतरे में है। अब वो अलग बात है कि मुसलमानों और ईसाइयों की वजह से खतरे में है या फिर सबको मारपीट कर दहशत फैलाने वालों की वजह से खतरे में है। दिमाग दौड़ाने से दिल को नुकसान हो सकता है, इसलिए दिल की सुनिए और बस इतना जानिए हिंदू खतरे में है। हिंदू हित की बात करने वाली पार्टी को वोट दे दीजिए, सिर्फ सुनकर और मानकर कि हिंदू खतरे में है। नमस्कार, मैं samar raj, Bolta Hindustan में आपका स्वागत है। उत्तर प्रदेश के Bareilly में और Gujrat के vadodara में हुई घटनाएँ अलग-अलग हैं, मगर दोनों घटनाओं के पीछे इंटेंशन एक है। अलग संस्कृति, अलग धर्म, अलग त्योहारों से अधिकतर आबादी को यानी हिंदुओं के बच्चों को अलग थलग रखना, नहीं तो वो साझा संस्कृति का हिस्सा बन जाएँगे। साझा संस्कृति का हिस्सा बने तो फिर सेकुलर बन जाएँगे या फिर कम से कम दूसरों के धर्म के प्रति सहनशील हो जाएँगे। और अगर बचपन से सहनशीलता आ गई इन बच्चों में तो सोचिए किस चीज पर भड़क कर हथियार उठाएँगे, कैसे खतरे से अपना धर्म बचाएँगे, कैसे किसी को मारेंगे, पीटेंगे और गरियाएंगे, कैसे हिंदू राष्ट्र बनाएँगे। इन्हीं संभावनाओं से समय रहते निपट लेने के लिए एक माहौल बनाया गया है। UP और Gujrat ही नहीं, राष्ट्रव्यापी प्रोपेगेंडा चलाया गया है।
जिस प्रचार तंत्र को अगर एक लाइन में बताना हो तो उसकी टैगलाइन होगी, हिंदू खतरे में है। भगवा रंग का कपड़ा पहनकर अगर कोई अभिनेत्री नाच दे रही है तो शोर मचा दो, हिंदू खतरे में है। किसी शायर की लोकप्रिय पंक्तियां गाई जा रही हैं तो माहौल बना दो, हिंदू खतरे में है। किसी और धर्म का त्यौहार मनाया जा रहा है तो हल्ला मचा दो, हिंदू खतरे में है। दीवारों पर भड़काऊ नारे लिखे हों तो देश भर में डिबेट बिठा दो, हिंदू खतरे में है। अब शायद स्पष्ट हो जा रहा होगा कि हिंदू किसकी वजह से खतरे में है। इसका फायदा देखकर अंदाजा लग जा रहा होगा कि हिंदू किस वजह से खतरे में है। इस प्रोपेगेंडा के एजेंट्स देखकर समझ आ रहा होगा कि हिंदू कितना खतरे में है। फायदा पाने वाले, वोट भुनाने वाले नेता और बाबा हिंदू हैं, इसलिए समझ लीजिए कि हिंदू क्यों खतरे में है। सोचिए, Bareilly के जिस स्कूल में allama iqbal की लिखी पंक्तियां लब पे आती हैं Dua बनकर तमन्ना मेरी गाए जाने से बवाल किया जा रहा है, वहीं पर हर रोज इतनी शक्ति हमें देना दाता के बोल वाली प्रार्थना गाई जाती है। हिंदू पद्धति से देवी देवताओं में आस्था रखने वाली तमाम पंक्तियां गुनगुनाई जाती हैं और ये सब ना सिर्फ विश्व हिंदू परिषद के उस व्यक्ति को नॉर्मल लगती हैं, बल्कि समाज के अधिकतर लोगों को नॉर्मल लगती हैं। उनकी भावनाएं तब आहत हो जाती हैं जब उर्दू के लफ्ज के साथ कुछ पंक्तियां गाई जाती हैं और दाता या ईश्वर के बजाय किसी अल्लाह में आस्था दिखाई जाती है। क्रिसमस का उपहार बांटने वाले व्यक्ति को पीटने के पीछे दलील है कि उपहार के बहाने अपने धर्म का प्रचार कर रहा है, त्योहार के बहाने लोगों को ईसाइयत की ओर आकर्षित कर रहा है। पीटने वाले खुद को कट्टर हिंदू कहते हैं तो वो खुद देखते होंगे देश भर में हर मंगलवार शनिवार क्या हो रहा है। जगह जगह भंडारा खिलाया जा रहा है, पंडालों में जागरण का आयोजन किया जा रहा है, मगर कोई अल्पसंख्यक आपत्ति नहीं जता रहा है कि धर्म विशेष का आयोजन पब्लिक प्लेस में क्यों किया जा रहा है। media को भी ये सब नॉर्मल लगता है क्योंकि उसके न्यूज रूम में भी यही सब हो रहा है। उसे आपत्ति तब होती है जब कहीं अजान की आवाज़ सुनाई देती है, जब कहीं खुले में नमाज पढ़ी जाती है, जब कहीं क्रिसमस ट्री सजाई जाती है, जब कहीं बाबा साहब की शपथ दोहराई जाती है, जब कहीं आदिवासियों की अलग पहचान बताई जाती है। इसलिए देश भर में बने ऐसे माहौल के लिए जितनी जिम्मेदार इस देश के सांप्रदायिक पार्टियां और सांप्रदायिक नेता हैं, उससे कहीं ज़्यादा जिम्मेदार इस देश के टीवी चैनलों के मालिक हैं, एंकर और रिपोर्टर हैं। अखबारों को तो रद्दी की तरह इस्तेमाल करने के लिए ही लेते हैं अधिकतर लोग, मगर फिर भी थोड़ी बहुत भूमिका के लिए जिम्मेदार उनके भी एडिटर हैं, रिपोर्टर और कॉपीराइटर हैं।